चलो आओ, लेट्स स्टार्ट। ठीक है, अप्रैल 23 एग्जाम, अप्रैल 23 एग्जाम। तुम लोग को फॉर्मेट समझ में आ गया होगा कि अभी हम लोग मेन पूरा अच्छे से समझ रहे हैं कि कैसे क्या हो रहा है। ठीक है, नहीं नहीं, यहीं रहो। ठीक है, ध्यान दो पेपर पे। चलिए आइए, अप्रैल 23, आइए चालू किया जाए। Question 1, describe in words A deferred B Q X plus 1। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, लाइफ का भी एज कितना है, एक्स प्लस 1, वो ए, ए, वो ए ईयर्स अभी और जिएगा और फिर उसके बाद बी ईयर्स के अंदर अंदर मर जाएगा। आज उसका एज कितना है, एक्स प्लस 1, डाई करेगा x plus 1 plus A से लेकर के x plus 1 plus A plus B के बीच में। एंड पॉलिसी कब लिया था, एक्स एग्जैक्ट पे। हम लोग को निकालने बोला है, ए, ये बात मत करो, हाँ अब थोड़ा सा गाड़ी पेस लेगा। 5 deferred 3 Q 38 plus 1, select mortality है, सो 5 साल डेफर्ड है, सो क्या हो जाएगा, अभी जो ऊपर लिखे है ना उसी को अप्लाई करो। So L 38 plus 1 plus 5 minus L 38 plus 1 plus 5 plus 3, है ना, होल डिवाइडेड बाय, क्लियर है?
सब लोग आ गए ना? जो आएगा ना देख के गिर नहीं जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू थ्योरी है, माने ये जस्ट अभी हम लोग जिस फॉर्मेट में किए, ठीक है। माने इसका मतलब क्या है कि कितने लोग मरे हैं उस पीरियड में डिवाइड बाय आज कितना लोग जिंदा है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, A eighty two one by four four PMA ninety two C twenty four percent पे इवैल्यूएट करना है। इसमें क्या करना है चीज समझो। एट्टी टू वन बाई फोर से पहला पेमेंट कब होगा बताओ? So one by four V to the power one by four, one by four P, फिर plus one by four V to the power two by four, two by four, ठीक है, फिर plus one by four V to the power three by four, three by four P eighty two point two five plus one by four V, एक मिनट एक मिनट एक minute, P eighty two point two five plus dot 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 dot. अब पहला दो अलग रहने दो थर्ड से, so first as it is रह गया, सेकंड एज इट इज रह गया, फिर थर्ड से क्या कॉमन आएगा? V to the power two by four, V to the power two by four, V to the power three by four, three by four P eighty two point two five, one by four plus one by four V to the power one by four, one by four P eighty three plus dot dot up to infinity, ठीक है। सो क्या बनेगा? One plus two plus V to the power अब सॉल्व कैसे होगा ये? पीएमए 92 सी ट्वेंटी बोला है।
इसमें तो यूडीडी
हाँ
इसमें कोई भी मेथड यूज कर
हाँ हाँ, नॉर्मल जैसे करते वैसे करेंगे। नहीं सीएफएम तो बोला नहीं, नॉर्मल करेंगे ना जैसे करते हैं। क्या है एक, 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 एक एक्सप्रेशन में? V to the power one by four, V to the power one by four, one by four P eighty two point two five, यही है ना? सीएफएम तो बोला ही नहीं है।
हम लोग अपना मर्जी से सॉल्व करेंगे जो मन यूडीडी या सीएफएम, उसमें तो कुछ मेंशन नहीं है।
ठीक है, कर सकते हो, यहाँ पर तो दोनों मेथड से ही किया है, बट पहले वाले मेथड से करना ज्यादा बेटर रहेगा।
सर बट
ज्यादा उतना टाइम लगेगा नहीं। तो ये है ना, क्या है इसमें?
P eighty two by L by use करेंगे।
0.5 P eighty two is 0.25 P eighty two into 0.25 P eighty two point two five. अब ये इसके नीचे आ जाएगा, सो अल्टीमेटली क्या आएगा? हाँ हाँ तो अभी बोल रही हो ना, 1 minus zero point five into Q eighty two whole divide by 1 minus zero point two five into Q eighty two.
two five into Q
Simple है यार, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। यस, अभी तो पता ही है, ये निकालना था वन बाई फोर। अरे बोल तो रहे दोनों से कर सकता है, जान लेगा क्या मेरा? दोनों से कर, अभी पहला मेथड बता रहे हैं। 0.5 पी एटी टू लिखे, फिर इसको ब्रेक किए, ब्रेक करने के बाद ये इसके नीचे जाता था और फिर ऐसे लिख सकते हैं इसको। ठीक है, ऐसे करके बाकी सब कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया तुम्हारा, आ, इससे क्या बोलते हैं, यूडीडी से। और सीएफएम से अगर करना है सो जैसे इसका ही मैं बता देता हूं खाली, ये हो गया तुम्हारा यूडीडी से। और अगर मेरे को सीएफएम से करना है तो वन बाई फोर, ए बात मत करो please, P eighty two point two five जो है this is P eighty two to the power zero point two five, ऐसे कर लो। ठीक है ना, दोनों में से कोई भी मेथड से कर सकते हो। अब क्लियर है दोनों मेथड? हाँ, एक और डेमो देख लो।
0.5 P 82.25 ये मान लो, ठीक है। So this will be 1 minus 0.75 Q 82 by 1 minus 0.25 Q 82। ये किसी को दिक्कत हुआ? शॉर्ट में लिख दिए। कैसे? इसके पहले का स्टेप क्या होगा? 0.75 P 82 is 0.25 P 82 into 0.5 P 82.25। अब ये इसके नीचे चला जाएगा, देन वील अप्लाई यूडीडी। यही चीज को अगर हम लोग को सीएफएम में करना होगा तो कैसे करेंगे? हाँ, P 82 to the power 0.5 बस। बाकी ये लोग क्या किया उतना दिमाग मत लगाना, ठीक है। क्लियर है सबको ये वाला? हाँ, आइए क्वेश्चन नंबर 4 देखिए। Life insurance company sells 1 year pet insurance policies. If the pet dies during the year, the sum assured is payable end of the year. ठीक है। If the pet escapes, no benefit is payable and the policy is cancelled. Pet अगर भाग गया, पॉलिसी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। A Q death, A Q escape. The company assume forces of decrement are constant. Two decrements operate independently. ये सब बकवास है, पता है कुछ नहीं है इसमें। The company has proposed reducing the underlying independent mortality rate. Independent mortality rate,
पहले क्यू निकालेंगे, क्यू निकालेंगे
क्योंकि फोर्सेस ऑफ डेक्रीमेंट बोला है। Propose new dependent decrement rates. हाँ ना, इंडिपेंडेंट मोर्टेलिटी रेट मतलब क्यू। हाँ, सो देखो अपने को ए क्यू एक्स डी कितना दिया हुआ है? 0.25। एक्चुअल में पता है मैं पकड़ा कैसे? ये लोग बोला है फोर्सेस अलग है। गया कहां था तुम लोग? तुम लोग नहीं किया?
A Q X D, A Q X E, ठीक है। अब देखो फोर्सेस ऑफ डेक्रीमेंट अलग बोला है और रेट अलग बोला है, तो इसीलिए यहां पर सबसे पहले तो तुम लोग निकालो force of mortality mu X.
mu
So ये कैसे निकलेगा बताओ?
A Q X D by total force into
0.25 bye, भाई ऐसे नंबर नहीं मिलेगा, तुम लोग थोड़ा स्टेप जंप मत करो, minus L N.
one minus
अब एपीएक्स भी निकालना पड़ेगा पहले, ठीक है। फोर्स ऑफ एस्केप निकालो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 कर रहे हैं, ये आया। अब इससे क्यू निकालेंगे, Q X D, Q X D is 1 minus e to the power minus mu जो आएगा यहां से, म्यू आएगा 0.38, basically e to the power minus mu. और फिर बोला है ये कितना हो जाएगा, एस्केप के लिए बोला है कि खाली डेथ के लिए बोला है? एस्केप के लिए बोला है, खाली डेथ के लिए बोला है? इंडिपेंडेंट मोर्टेलिटी रेट। तो ये जो मेरा आएगा, फिर इससे मैं क्या निकालूंगा, नया
A Q X D नहीं
म्यू स्टार एक्स डी, मतलब नया वाला जो म्यू है, नया वाला म्यू कैसे निकलेगा? ऐ बहुत ज्यादा बात हो रहा है आज। माइनस एल एन 1 माइनस ये नया वाला क्यू एक्स डी स्टार, समझ गया ना? नया वाला फोर्स निकालेंगे और फिर तो नॉर्मल है, ये हम लोग कर चुके हैं एक्चुअल में। बट इसमें देखो एक चीज जो देखने वाला चीज है वो ये है, डिपेंडेंट डेक्रीमेंट रेट बोला है, फिर इंडिपेंडेंट मोर्टेलिटी रेट बोला है। तो रेट का मतलब यहां पर क्या है, प्रोबेबिलिटी, क्योंकि रेट बोल के A Q death A Q escape दिया है। एंड फोर्स मतलब क्या है, बहुत बार तुम देखेगा रेट बोल के तुमको क्या दे देगा, फोर्स दे। क्वेश्चन का लैंग्वेज समझ लेना और एजम्पशन पूरा प्रॉपर लेना, ठीक है।
क्लियर है सबको ऑनलाइन में? हाँ या ना बताओ, यस और नो चैट बॉक्स में लिखिए प्लीज। क्वेश्चन नंबर 5 से फॉलो करना जो लोग भी नया आया है। Gross future loss random variable at inception for a policy issued, X कितना है? 50। सो 1500, ए बात मत करो यार please. A minimum K fifty comma fifteen plus thirty five A due minimum K fifty plus one comma fifteen minus one plus two hundred minus P into zero point nine seven. तुम लोग समझ नहीं रहे, ये चीज पूरा गलत हो गया ना, because अब जो भी आएगा जाएगा कैमरा में आएगा। नहीं नहीं नहीं, तुम लोग को सामने ही आना पड़ेगा। ठीक है, चलो अभी तो ब्रेक हो जाएगा, बट उसके बाद वापस से सेटिंग चेंज नहीं करना, ठीक है। अब बोलो, वर्ड्स में बोलने बोला, ट्राई करो वहाँ से। ए तुम बोल, क्या है ये 1500 का क्या है ये? आप, आप उधर लैपटॉप में मत देख, इधर लिख दिया मैं, खाली बोर्ड पे देख और बोल क्या है ये। खाली पहला वाला बताओ ये क्या है, ये क्या है 1500 का क्या है ये? एनविटी इन एनविटी नहीं, this is temporary annuity, ठीक है, टेम्पोररी एनविटी फॉर 15 इयर्स। या तो पहले आदमी मर जाएगा या फिर टर्म खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में मैक्सिमम टर्म इसमें कितना है 15, और ये वाला तो समझ में आ ही गया। 35 का मेरा क्या है, रिन्यूअल एक्सपेंस है, और 200 का मेरा क्या है, 200 का मेरा इनिशियल एक्सपेंस है। और एक और चीज है, आ, सिंगल प्रीमियम है ना, सिंगल प्रीमियम का 3% क्या है, इनिशियल एक्सपेंस बोल लो, ठीक है। रिन्यूअल एक्सपेंस हो गया। ये कितना बार दिया जाएगा? मैक्सिमम 14 टाइम्स। हाँ
अगर ये इनिशियल एक्सपेंस है तीन परसेंट वाला चीज तो या इनिशियल
अरे वही मतलब दोनों ही इनिशियल है, हाँ ठीक है। Question number 6, a life insurance company sells a special 15 year pure endowment insurance policy. So N मेरा कितना है? 15, pure endowment insurance policy, sum assured of 10,000 is paid at the end of the term if the policy holder remains healthy throughout. अब देखो ना, एंडाउमेंट इंश्योरेंस बोल दिया है, कंफ्यूज मत होना, पूरा डिस्क्राइब करेगा वो पॉलिसी को, ठीक है, पॉलिसी को पूरा डिस्क्राइब करेगा। सो यहां पर क्या है? हेल्दी, यहां पर क्या है? सिक, और यहां पर क्या है? डेड। यहां से यहां सिग्मा बोल दिया है, यहां से यहां म्यू बोल दिया है। Show that the expected present value of the benefit in respect of a healthy life, age 50 exact. Okay, so age is also given, age 50 exact, ठीक है। Premiums of P per annum are payable continuously if the poli-, uh, payable continuously throughout the policy term, ceasing on death or if the policy holder, भाई पानी मत गिरा देना, गिर गया क्या? और if the policy holder becomes sick, फिर P निकालने बोल रहे, mu sigma force of interest सब दे दिया है। म्यू कितना दिया है अपने को, सिग्मा कितना दिया है, एंड डेल्टा कितना दिया है, बोलो। सबसे पहले इसमें हम लोगों को क्या निकालने बोल रहा है? बेनिफिट का। तुम बोलो लास्ट बेंच, बोलो इसका। नीचे क्या देख रहा है, इधर देखो। 10 साल जिंदा रखना है, बोलो 15 साल, बोल। फिफ्टीन पी फिफ्टी, यहां पर एच एच लिखो चाहे एच एच बार लिखो, एक ही है क्योंकि 6 से ट्रिप तो है नहीं, ठीक है। बट एच एच बार लिखने से अपना आंसर आएगा क्योंकि ऑक्यूपेंसी में ही ऐसा लिख सकते थे, याद आ रहा है? E to the power minus integration 50 से Mu x plus sum of all the forces out of that state. So this is exponential minus 0.12 into 15. Benefit क्या है बोलो, दिखाना तो पड़ेगा ना, स्टेप तो दिखाना पड़ेगा ना, कहां से आ रहा है। हाँ, एक्स के रेस्पेक्ट में कर दिया, अगर तुम dt लिखेगा तो 0 टू 15 कर दो। एक्स मतलब क्या, एज, टी मतलब क्या, ड्यूरेशन। अगर टी लिखेगा तो 0 टू 15 कर दो, बात तो एक ही है, ठीक है। 10,000 into V to the power 15 into ये जो आएगा e to the power minus 15 into 0.12। इसके बाद में प्रीमियम पेबल कंटिन्यूअसली जब जब वो हेल्दी है, सिक होगा तो नहीं मिलेगा। उस केस में, उस केस में पी, अब देखो 0 टू 15 यूज किया है, e to the power minus delta t discounting factor, TP 50 H H bar D T, again same thing, P integration 0 to 15 e to the power minus delta कितना था, 0.03 प्लस 0.04 प्लस 0.08 इंटू, सॉरी यहां पर तो टी होगा, dt। Ultimately आएगा क्या, e to the power m x by m होता है ना, so minus 0.15 e to the power minus 0.15 into t, है ना। अब ये सॉल्व हो जाएगा और दोनों तरफ इक्वेट कर लेंगे। एक ही तो है प्रीमियम और बेनिफिट, यही तो है, और तो इसमें कुछ है ही नहीं। बोला है जब जब हेल्दी रहेगा तभी होगा, ठीक है, सिक होने से हट जाएगा, डेथ होने से हट जाएगा। अच्छा, प्रीमियम में एक और चीज बोला है, बोला है payable continuously throughout the policy term ceasing on death और if the policy holder becomes sick. But अब जैसे देखो यहां पर इसका मतलब क्या है, सीजिंग ऑन डेथ और if the policy holder become sick, मतलब उसको कंटिन्यूअसली हेल्दी रहना पड़ेगा। जहां सिक हुआ या फिर डेथ हुआ वहां पर बंद हो जाएगा देना।
पहले इसका नहीं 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 तुम समझा नहीं। पहले इसका मतलब अलग था, अभी इसका मतलब अलग हो गया है। वैसे तो तुम सही बोल रहा है, बट एक जो अपने किए थे ना एच एच, वो यहाँ पर नहीं लगेगा। मॉडल दे दिया है तो तुम सही बोल रहे हो कि ट्रिप पॉसिबल नहीं है, बट अगर मान ले मॉडल नहीं दे तो ये चीज रीड करना बहुत जरूरी है कि ऐसा क्यों हो रहा है। ऑक्यूपेंसी यहाँ पर इसीलिए लग रहा है क्योंकि बोल रहे हैं जैसे ही वो सिक होगा एक बार या फिर वो मर जाएगा तो नहीं, तो ऐसे बोलता but waived during periods of sickness. During periods of sickness में अगर वेव होगा तो इसका मतलब क्या है? सिक होके वापस वो हेल्दी हो सकता है। ठीक है, आज तुमको कोई ठुकराया तो हो सकता है दो साल के बाद वापस तुम्हारे जिंदगी में वही प्यार। हाँ होता ही है। क्या नाम था पिक्चर का? हाँ ठीक है, तो ऐसा हो ही सकता है। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखो। An organization is required to pay 5 million in 18 years time. It holds a cash fund equal to the present value of the liabilities and wishes to use the whole fund to purchase the combination of 9 and 20 years ZCB. In order to immunize against small changes, interest rate, interest rate 8%. Calculate showing all working the proportion of the cash fund that should be invested in each of the two ZCBs. The organization invests in the two bonds in accordance with the proportions calculated in part 1. ठीक है, estimate using the volatility the percentage change in the present value of the assets if the interest rate were to increase to 8.5%. चलो चालू करते हैं अब इसको। बोलो पीवीएल बोलो, यहाँ से संस्कृति बोलो, पीवीएल बोलो। तो तुम सो रही थी?
प्लस मैं तुम सो रही थी पीछे। बोलो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एसेट बोलो, जल्दी बोलो, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एसेट बोलो बोलो। नेक्स्ट, ठीक है, नॉमिनल अमाउंट ए और बी ले लिए, ठीक है, इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे तो, बट ए और बी है ना, the organisation invest in the two bonds in accordance with the proportions calculated in part 1। ठीक है, एक तो ये बनाएँगे और एक डीएमटी बनाएँगे। अब बोलो DMT liability, yes next liability, ठीक है, डीएमटी एसेट नेक्स्ट, इधर जिगिशा बोलो, twenty B V to the power whole divide by, ठीक है। अब यहाँ से जब हम लोग ए और बी सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ से जब हम लोग ए और बी सॉल्व करेंगे, सॉल्विंग पार्ट में मैं उतना नहीं जा रहा हूँ आज, ए तुम्हारा आएगा, इसका भी Excel पे एक मॉडल बनाने का ट्राई करो कि बस डालते ही आ जाए। कितना आ रहा है? नहीं नहीं, परसेंटेज निकालने बोला है तो पहले तो नॉमिनल आएगा ना। हाँ बोलो नॉमिनल कितना कितना आ रहा है?
Four point seven seven.
4.77 है क्या? और फिर ये 0 पॉइंट, ना ना ये नहीं आएगा बक, बोल जो भी है बोल। हाँ हर्षिता, हुआ तुम्हारा? कितना टाइम लगेगा और? 4.4 और ये 4.7716 कैसे आ सकता है? ठीक है, 4.7716। तो ए कितना साल का है? So V to the power 9 and V to the power 20 करो, कितना कितना आ रहा है अब ये बताओ। 0.227 और ये 1.02, इन दोनों को एडअप करो कितना आता है? 1.25। अब एक काम करो, 0.227 बाय 1.25123 एक ये निकालो एंड 1.023738 डिवाइडेड बाय 1.25123 ये निकालो, बताओ कितना आ रहा है। ऊपर वाला कितना आ रहा है? 18.18% और नीचे वाला 81 पॉइंट। ठीक है, देख लो इसको, इसमें गलती 100% होगा, 50% बच्चा लोग इसमें गलती करेगा, कोई यहाँ छोड़ देगा, कोई यहाँ छोड़ देगा, यहाँ तक बहुत कम लोग पहुँच पाएँगे कि ये सब प्लस करके परसेंटेज निकालना, जो एग्जैक्ट क्वेश्चन में पूछा है कि परसेंटेज बताइए कि 100 रुपया में दोनों में कितना कितना लगाएँगे। पीछे ले इसी चलो, ठीक है, बोला है ना कि परसेंटेज कितना कितना लगाएँगे ये बताइए। फिर इसके बाद मेरे को बोल रहा है कि दोनों का डीएमटी पता है मेरे को, ठीक है। हम लोग को इसके बाद वाला क्वेश्चन में क्या पूछा है, बोलता है कि, अ, estimate using the volatility the percentage change in the present value of the assets. So हम लोग को ये पता है that DMT of asset is equal to DMT of liability. कितना आ रहा है ये पहले तो ये बताओ, 18 आ रहा है। अब मेरे को ये पता है कि DMT is equal to volatility, कहाँ पर क्या करेंगे बताओ, जल्दी बताओ। DMT into, So basically DMT is volatility into, ठीक है। सो अपने को वोलैटिलिटी निकालना है, सो अपने क्या करेंगे, DMT by 1 plus I, कितना आ रहा है बताओ वोलैटिलिटी, sixteen point, sixteen point six six जो भी आ रहा है, 0.5% से इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, मतलब प्रेजेंट वैल्यू गिरेगा। इसका 50% से निकालो कितना आ रहा है, 8.33%, मतलब present value of asset will fall by 8.33%। Volatility का मतलब क्या होता है? वोलैटिलिटी का मतलब क्या होता है? If there is a 1% change in interest rate, then what is the resulting change in the present value? ठीक है ना, क्लियर है? पार्ट 1 आप नॉर्मल सम की तरह बनाओ, पार्ट 1 आप नॉर्मल सम की तरह बनाओ। आपने ए और बी निकाला, this is the nominal amount जो आपको फ्यूचर पे मिलेगा, टानो उसको, तो आज कितना लगाएँगे वो मिल जाएगा। आज दो चीज में पैसा लगा रहे ए और बी, तो आज दो चीज में जो पैसा लगा रहे दोनों का प्रेजेंट वैल्यू का सम इज द टोटल जो मैं आज लगा रहा हूँ। एंड मेरे को ये लगा, ये निकालना है कि ये जो टोटल मैंने निकाला है इसमें इसका कितना परसेंट है और इसका कितना परसेंट है। तो फिर मैंने क्या किया, पहला वाला डिवाइड बाय टोटल, दूसरा वाला डिवाइड बाय टोटल, तो मेरा परसेंटेज आ जाएगा। This will be basically in decimal, इसको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बोलो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, नींद खराब हो गया ना तुम्हारा। What was this pitch for? Is it a laptop error और सर एरर? आइए क्वेश्चन नंबर 8 है, कोई बात नहीं करेगा, कोई बात नहीं करेगा, तुम बताओगी। यस, सारा हँसी निकल जाएगा 8 और 9, कोई बात याद रखना, हम झूठ नहीं बोलते हैं। A life insurance company issues a retirement policy to a male policy holder age 60 exact. So एक 60 साल का बूढ़ा है। Policy provides the following benefits: immediate whole life annuity of, so whole life annuity of कितना, 25,000 per annum payable monthly in advance.
Monthly in advance, reversionary annuity of 15,000 per annum payable monthly in advance to the policy holder surviving female spouse who is currently aged. बुढ़िया कितने साल की है? ठीक है, तो यंग तो नहीं बोलेंगे ना अपने आप को। A lump sum of 2 lakh payable immediately to the policy holder's family if the policy holder dies before age. Lump sum of 2 lakh payable immediately to the policy holder's family. क्यों तुम बेचारी को मारने पे तुली हो बताओ? हाँ, दादी माँ को मिलेगा पैसा, उससे वो जाएगी गोवा। दो लाख, दो लाख, दो लाख पाउंड मिलेगा। और ये अगर इंडियन, अ, सोप्स होगा तो फिर इसमें क्या दिखाएगा? आग लगी नहीं, लगवाई गई थी। आपके चाय में जहर किसने मिलाया?
फॉर्मूला तो याद नहीं रहता, राशि कौन करोगे।
Lump sum of 2 lakhs payable immediately to the policy holders family. तो इसमें क्या क्या है भाई याद कर लेते हैं। 25,000 का जब तक वो जिंदा रहेगा तब तक 25,000, उसके बाद 15,000, मतलब aged female spouse age 62 exact. Lump sum of 2 lakhs payable immediately to the policy holder's family. हाँ, that's basically a temporary. सबका सब निकलो बाहर, बाहर निकलो यार, बाहर निकलो।
फाइव फाइव
गुड। पीएफए पीएमए चालू करेंगे लास्ट बेंच से, ठीक है? यस, वहाँ से। नहीं तुमको नहीं बोल रहे भाई, तुम्हारे पीछे भी एक जन है, देखो, सिर्फ मेरे को और तुमको ही दिखेगा, देखो। बोलो, मेरे को बोल रहे हैं। A due 60 12 Y monthly in advance है कि मंथली इन अरियर है? क्या है इसका मतलब, समझाइए हम लोग को। किसको मिलेगा, मेल को कि फीमेल को?
किसको मिलेगा, फीमेल को कि मेल को? सोच के बोलो। वो ठीक है, लेकिन मिलेगा किसको, मेल को ना फीमेल को? हाँ सोच के बोलो। नहीं, बोलने का मतलब ये था कि वो करेगा क्या इतना पैसा का, अपने बच्चों पे तो खर्चा करेगा, तो पैसा किसको मिलेगा? ये हो गया दूसरा। यस, ए ड्यू sixty, sixty to twelve का मतलब क्या है, इसको कैसे लिखेंगे अब नेक्स्ट में? और उसके बाद एक और क्या है, उसका तो हो जाएगा, तुम अपना सोच ले। यस बोलो। नहीं, टू लैक्स क्या, हाँ ठीक है, ए बार
Sixty one sixty five five.
यही होगा क्या, बोलो। अभी तुम लोग ऐसा लग रहा है ना एग्जाम में जब आएगा ना, क्या दिया था ना, ओ बाबा टफेस्ट, हाँ मेरा तो हाथ ही नहीं चला तेरा। हम्म, it was so difficult. ऐसे ऐसे ना एग्जाम ऐसे ही होगा उसके बाद। Did you check question number 9? My answer was 45 point something. अब जिससे बात कर, अरे लड़की लोग का बता रहे हैं, जैसे पहले तो फिजिकल होता था ना एग्जाम, जैसे एग्जाम हॉल से, एग्जाम हॉल से बाहर निकलो, ठीक है, एग्जाम हॉल से बाहर निकलो, तुम्हारा आंसर आ रहा है माइनस एट पॉइंट समथिंग, और बाहर वो लोग 100 और 200 पे झगड़ा कर रहा होगा। हाँ हाँ, हम लोग इतना अंडर कॉन्फिडेंट फील करते हैं ना, कोई अगर ये बोल भी दिया ना कि हम 100 नंबर का अटेम्प्ट किए हैं, वही हम लोग का आधा कॉन्फिडेंस खत्म। मैंने तुम किसी से बात कैसे बोल दिया, मैंने तो पूरा अटेम्प्ट किया, बस नेक्स्ट पेपर में तो रोना चालू। ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Take the game to the end, always remember this. चलो क्वेश्चन नंबर 9। मैंने जस्ट बगल में बैठा कर एक सम भी बना दिया ना भाई, तो भी तुमको लगेगा भाई मेरा नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो आओ, a government issues fixed interest, fixed interest bond paying coupons at the rate of 9% per annum, half yearly in arrears. So 9% per annum, half yearly arrears में, ठीक है। The bond is to be redeemed at 110. So redemption value is 110 on any coupon. Oh my God, 10 to 15 नहीं, ठीक है। Optional redemption dates. The date of redemption is at the discretion of the government. Investor A is subject to income tax 25%, capital gains tax 30%. Wishes to achieve a net redemption yield of at least, ठीक है, बोलो। सबसे पहले तो इसमें कैपिटल गेन हो रहा है कि कैपिटल लॉस हो रहा है, पहले ही हम लोग को ये चेक करना पड़ेगा, और उसके हिसाब से फिर हम लोग बताएँगे 10 की वर्स्ट पॉसिबल केस लेंगे, ठीक है ना। तो 1 minus T one, 1 minus T one into D by R, nine by कितना आ रहा है बताओ, और हाफ ईयर में हो रहा है ना, सो आई टू निकालेंगे एट द रेट, बताओ क्या आ रहा है, गेन या लॉस। एक बार इसका ना प्रूविंग आ गया था, देख लेना, ठीक है, इसका प्रूविंग आ गया था अभी एक दो टर्म के पहले का ही बात है, तो वो भी देख लेना थोड़ा, मैंने कराया है क्लास में से तो। हाँ लॉस आ रहा है, सो लॉस के केस में क्या होगा, लॉस के केस में Best is, Best is what, एकदम लास्ट में, सो वर्स्ट क्या होगा, एकदम पहले। सो 10 साल मान के क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, बट कैसे करेंगे, यस you, हाँ बोलो, 10 साल मान, बोल, हाँ, पहले कैपिटल गेन होगा या फिर लॉस होगा, ठीक है। अब जैसे ये 10 है और ये 15 है, अब अपने को बोल रहे हैं लॉस हो रहा है। सो लॉस में Best केस सिनेरियो क्या है? अगर लॉस हो रहा है, लॉस में Best केस सिनेरियो ये है, वर्स्ट केस सिनेरियो ये है। क्यों? क्योंकि लॉस एकदम लास्ट में हो तो उसका प्रेजेंट वैल्यू सबसे कम आएगा, गेन जितना जल्दी हो उसका प्रेजेंट वैल्यू सबसे ज्यादा आएगा। तो लॉस का ये इसका ठीक ऑपोजिट तेरा हो जाएगा गेन का, ठीक है। हम लोग को बोला है कम से कम 6%, तो अगर वर्स्ट केस में 6% आएगा तो थोड़ा सा भी सिचुएशन अगर इंप्रूव होगा तो ठीक है, ठीक है। बोलो, यस कविशा बोलो। 0.75 इंटू नाइन ए अरियर में है तो ड्यू कहां से आ रहा है? ओ लॉस हो रहा है तो यही फ्लो फ्लो में बना दिया एग्जाम में तो गया। ऐसे ही है भाई एग्जाम, ठीक है। ये आ गया, बोलो। फिर इसके बाद क्या बोल रहा है? Investor A purchase 3 years after issue, immediately after a coupon payment has been made, investor A B को अब बनाएगा, ठीक है। So decides to sell the bond to investor B. Investor B is subject to income tax 10%, capital gains tax 35%. खरीदने वाला is the king, okay? So calculate showing all working the maximum price per 100 nominal that investor A can expect to receive from investor B. Same process, same process. कैसे हो गया सिमरन की बहन बताओ, नहीं पीछे बोलो।
<clears throat> हमको देखना नहीं है, हमको करना है। बोलो। वन माइनस फिर टी वन क्या, टी वन क्या है? हाँ नहीं, पच्चीस परसेंट था, इन्वेस्टर ए बेच रहा है। अच्छा ठीक है, बोलो बोलो बोलो। हाँ अब इसको क्या करेंगे, किससे देखेंगे? चेक करके बताओ क्या आ रहा है। कैपिटल गेन आ रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, कैपिटल गेन आ रहा है, तो कैपिटल गेन में क्या होता है, Best केस सिनेरियो होता है early and worst case scenario होता है लेट से लेट। तो यहाँ पर क्या करेंगे बताओ, एक सेकंड, तुम लोग सब सिमरन का बहन है, बोलो। Late, late is correct, worst case scenario. तो क्या होगा, दस ना पंद्रह, कोई कुछ बोला? दस ना पंद्रह, रॉन्ग, तीन साल तो बीत गया। देखा, तुम लोग समझ रहे क्या हो रहा है? It's not the big changes that we need to work on, it's the small steps. अब यही अगर गया, गया तो गया, बस रिपीट, छह महीना। अब इसमें मैं क्या करूँ, तुम डरो मत, दुनिया ऐसी ही है। तुम लोग अभी जस्ट क्लास ट्वेल्व से निकला है, मतलब तुम लोग समझ नहीं रहे, it's very tough out there, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ माइंड नहीं है ना, she is thinking something else, she is thinking बस ये कब बोलना बंद करे, मैं जाऊँ एंड अपना नींद पूरा करूँ, I want to sleep sometime, but सो तो वो रही है, वो कब जागेगी मैं वही सोच रहा हूँ। क्या? कुछ भी मतलब कुछ भी पेपर में मत करना भाई ये सब बकवास, वो तेरे घर पे आ जाएगा। बोले किसने बनाया है ये मुजस्सिमा। <laughs> ठीक है, but you need to have some presence of mind when you are studying, focus, ठीक है, focus is all you need when you are studying, okay. नहीं तो ये गलती नहीं होना चाहिए, तो ये बहुत कॉमन मिस्टेक है, ठीक है। अब जैसे एक और मिस्टेक क्या होगा एग्जाम में, पुराना वाला ही ले लेंगे, छह का छह ही ले लेंगे, ठीक है, लॉस तुम्हारा होगा। अरे इसके पहले वाला में था ना, वही वाला रेट तुम लोग ले लेगा। ये सब गलती मत करके आना, ठीक है। Ask your seniors, take some suggestion from them, जो तुम लोग को गाइडेंस देते हैं ना कि don't take coaching, घर पे सेल्फ डिस्ट्रक्शन करिए, उनको पूछना कि उनसे तुम जाके कभी पूछो ना एक डाउट कि जैसे मान लो तुम पूछे भाई नहीं आ रहा बताइए ना, बोला अभी जाओ, जाओ, अभी पढ़ना है, जाओ, जाओ, तुम लोग का तो इजी है, हम लोग का तो बहुत डिफिकल्ट पेपर आता है, ठीक है। ये सब तुम लोग को सुनने को मिलेगा, बट ठीक है, have some presence of mind in the exam while you are sitting for the exam, ठीक है। चलो आओ, ठीक है, ये वाला ठीक है, ये तो हो गया। अब कैसे करेंगे इसको, बारह पे लेंगे ना, गेन में worst case is what, N is twelve. अब बताओ, so one minus zero point one nine eight twelve two plus hundred ten V to the power twelve minus thirty five percent V to the power twelve. अब इसमें क्या बोलेगा पता है, जो पहला वाला जो इन्वेस्टर है ना उसका रिटर्न निकालिए। Calculate using linear interpolation the net effective annual redemption yield that will be obtained by investor A. तो कितना में खरीदा, कितना में बेचा, और तीन साल कूपन मिला है उसको, यही हुआ है उसके साथ में, ठीक है। सो आइए, खरीदा कितना में था, जैसे मैं बता देता हूं, खरीदा था एक सौ ग्यारह पॉइंट समथिंग में, ठीक है। One minus zero point two five into nine A three two plus बेचा कितना में, एक सौ पांच पॉइंट समथिंग, तो लॉस में ही है, ठीक है। अब यहां से इवेल्युएट कर लीजिएगा और आ जाएगा। एकदम क्लियरली बोला है लीनियर इंटरपोलेशन, तो लीनियर इंटरपोलेशन में ये वाला दिखाना मत भूलिएगा। जैसे यहां पर तुम्हारा जो आंसर आएगा वो चार और साढ़े चार के बीच में आएगा, तुम चार और पांच के बीच में दिखा के ही आएगा, ठीक है, कि एक्स परसेंट में मेरा आंसर आएगा, चार पे कितना, पांच पे कितना, और यहां पर मेरे को कितना चाहिए। हाँ हाँ ठीक है, नाइन एट थ्री टू, हाँ ठीक है। चलो आओ, ये वाला हुआ, सबको समझ में आया? मैं बार बार बोल रहा हूं, फोकस is all you need, ठीक है। अब से डेली कंसिस्टेंटली हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। अभी बाहर बाहर नहीं जाना है, बिल्कुल एकदम टाइम पास नहीं करेगा, ठीक है। एंड फोकस बहुत जरूरी है। एक बात और बताना चाहेंगे, हम लोग का क्या होता है कि एग्जाम जो होता है वो यूके टाइम के हिसाब से होता है। सो बेसिकली या फिर इंडिया का भी अगर तुम लोग लेगा, सर पे हाथ मत रखो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, टेंशन वाली कोई भी बात नहीं है। एक एग्जाम क्लियर हो जाएगा फिर तुमको बहुत कॉन्फिडेंट फील होगा लाइफ में, ठीक है। मैं भी पहले बहुत डरा हुआ सहमा सा था, बट एक एग्जाम क्लियर हुआ एंड उसके बाद बस, या एक एग्जाम भी नहीं हुआ था, सिर्फ एक एग्जाम बचा है, ठीक है। So it takes time and don't worry at all, ठीक है। आप एक बात याद रखना, दोपहर के टाइम पे you should be the most active. अभी से अपने आप को उसका ट्रेनिंग देना पड़ेगा। सो एग्जाम का जो टाइम है उस समय you should be very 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 active. तो अपने आप को उसी स्केड्यूल में ढालो। Like for example Manvi, she has a lunch at 12:30, she goes to sleep at 1 and she sleeps from 1 to 3. So in the exam day, she will feel very lethargic. Okay. So that's the point. तुम लोग को एकदम एक्टिव रहना पड़ेगा इन the exam time वाला थिंग, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 10 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 10 पे आइए। हम्म, नहीं नहीं। A life insurance company issued a 15-year special endowment insurance product on 1st January, on 1st January 2013. So 15-year endowment insurance product एक एक दो हजार तेरह। Portfolio of policy holders X कितना है? 50. A death benefit payable at the end of the year of death. So E O Y O D dollars 1 lakh during the first policy year and हर साल गिरेगा कितना से? 5000 से। बोनस बोला है क्या? बोनस बोला है क्या इसमें? नहीं बोला है। ये स्ट्रक्चर ही इसका ऐसा है, मतलब इसका एक एक बेसिकली पार्ट is guaranteed, मतलब ये स्ट्रक्चर का पार्ट है, ठीक है भाई। तुम लोग लैपटॉप छोड़ दो, तुम लोग खाली सुनो, दिमाग से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं। Survival benefits of 20,000 payable on survival to each of the 10th and 15th, माने 10 साल जिंदा रहेगा तो भी 15 साल जिंदा रहेगा, ठीक है। Level annual premiums are payable annually in advance, ceasing after 10 years और ऑन अर्लियर डेथ। एनुअल प्रीमियम निकालना है। इडियट्स, कोई हिलेगा।
हाँ, दो केस प्लस नॉर्मल। फिर 1 जनवरी 2022 और 2022 का बात हो रहा है तो गिनो मेरे साथ साथ, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, एक मिनट, 21 खत्म, 22, सो 10वां साल का बात हो रहा है, मतलब क्या निकालेंगे, वी टेन, ठीक है। सो ये तो तुम लोग को सिखा दिया हम, ठीक है। V ten basically they asking about the MP and ML of the 10th। So हम लोग को दिया है 10th ईयर का बिगिनिंग पे 225 पॉलिसीज वेर इन फोर्स, 10th ईयर पे दो लोग मर गए, ठीक है, दो लोग, ठीक है। आइए, पता है इडियोटिकनेस का भी एक हद होता है, माने सोशल मीडिया पे कुछ भी आता है, पता है, कुछ भी। यस, वहां से चालू करेंगे, यस you next, हाँ बोलो। पहला साल 1 लाख है, फिर 95,000 ऐसे जाएगा। क्या है ये, क्या बोला है, डेथ बेनिफिट के लिए बोला है और 10 और 15 पे सर्वाइवल बोला है। बोलो ना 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 ना, गिर रहा है तो 1,05,000 ए फिफ्टी फिफ्टीन वन माइनस, क्योंकि पहला साल, ठीक है। इसके बाद में क्या बोलेगा, 20,000 V to the power 10, ten P fifty plus 10 साल का प्रीमियम है। अरे यार क्या कर रहे हैं ना तुम लोग, ठीक है। इसका सेकेंड पार्ट पे आइए, वी टेन, ये बताओ कैसे होगा। 10 साल बीत गया, सो 1,05,000 माइनस जब मैं एक लाख पांच हजार minus five thousand into ten करता हूं ना, तो ये टेंथ ईयर का आता है। तो कितना आएगा? फिफ्टी फाइव, मतलब इलेवेंथ ईयर से मेरे को चाहिए तो वो कितना आएगा? पचास। सो कैसे करेंगे? पचपन माइनस ना ए क्या हो जाएगा अब? ठीक है, ये हो गया। इसमें और क्या करेंगे? हाँ, क्योंकि दस साल तब नहीं होगा। वेरी गुड, प्लस प्रीमियम भी गया। ठीक है, अब इसके बाद में ओ है, सब में दम है। मैं तो ये सोच लिया था तुम, तुम्हारा नाम क्या है? हाँ, उसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगा। ठीक है, आइए अब जैसे एक बात बताओ मेरे को, कोई कुछ किसी को नहीं बोलेगा, ठीक है। टेंथ पॉलिसी ईयर, इसी साल का अपने को बोला है ना एमपीएमएल निकालने, ठीक है। Now we have come to a stage where we need to calculate the DSAR. So इंसान मरेगा तो कितना माइनस अगर इंसान जिएगा तो कितना, जो एक्स्ट्रा स्ट्रेन होता है उसको हम लोग बोलते हैं DSAR। Thank you. And tenth year का sum assured is payable EOYOD. So tenth year पे मरने से कितना देना पड़ेगा? तुम लोग सबका नाम प्रगति है, प्रगति नाम है ना, प्रणति एन, ओके, उसके लिए भी बहुत मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। बोलो, ट्राई। टेंथ ईयर में अगर मर गया तो क्या होगा मेरे को ये बताओ। Don't take stress, okay, stress में मत आओ, कोई बात नहीं, गलतियां होती रहती है, ठीक है। बताइए फिफ्टी थाउजेंड कैसे आ रहा है, can you explain?
Into 10, is it 50,000? Are you sure? सोचो, पहला साल पे, पहला साल पे है 1 लाख, दूसरे साल पे है 95,000, तीसरे साल पे है 90,000। So do you think it will reach 50, 45 और 55? बोलो। I think it should be 1 lakh minus 5,000 into 10. So it is coming to 50,000. है ना? तुम बोलो। I think that it should be 1 lakh. चलो ठीक है, तुम्हारे पे ही चलते हैं। चलो ठीक है, 5000, 50,000 हो गया। अब देखो ये तो मिल रहा है मिडिल ऑफ द ईयर पे, ठीक है। हे, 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 हे। तुम उसका पे ध्यान मत दो, एग्जाम में तुमको कॉल्स आएंगे, ठीक है। ये मिडिल ऑफ द ईयर पे मिल रहा है, ठीक है। इसको एंड ऑफ द ईयर पे लेके कैसे जाएंगे पहले ये बताओ। क्यों भेजेंगे, क्यों भेजेंगे, मैं तो पूछ रहा हूं। नहीं भेजेंगे, ठीक है। चलो ये बात मान लेते हैं कि एंड ऑफ द ईयर पे ही है। माइनस, तुम देखियो कभी खुशी कभी गम, हाँ पू को देखियो, पू को जब नंबर देती माइनस, ठीक है। अब ये माइनस हो गया, फिर अब इसके बाद जिएगा तो क्या बनाएंगे, रिजर्व। सो रिजर्व कितना आ रहा है, we ten. सो ये मेरा, तुम बोलो, बोलो अभी और इसमें कोई चेंज करेंगे? अगर बेंच सामने होता ना आज पक्का देखो लग जाता। बोलो। इसमें एक और चीज है कि 0 10 15 20,000 है कि कितना है? बोला है टेंथ ईयर के एंड पे आप जिंदा रहेंगे तो 20,000, फिफ्टींथ ईयर के एंड पे जिंदा रहेंगे तो भी 20,000। अब बताओ कुछ चेंज करें, माइनस की प्लस, क्योंकि देना है मेरे को। क्यों ये माइनस क्यों हो रहा है?
ये माइनस क्यों हो रहा है पहले ये बताओ। तो जिएगा तो ठीक है, तो जिएगा तो दे रहा है, उसमें प्लस माने माइनस क्यों हो रहा है? पहला बात तो मरेगा तो पचास हजार होगा तुमको लगता है? सोचो एक बार करके देख लेते, चलो बोलो। एक लाख नाइन्टी फाइव, पहले मैं यहां लिखता हूं वन टू च च च थ्री फोर फाइव सिक्स, नहीं नहीं नहीं, pick up the sticks, seven eight nine ten. अब बताओ यहां से चालू करते हैं, हंड्रेड, हे भगवान फिफ्टी पे आ जाए। अरे मैं यहां पर लिख दिया हूं बोर्ड पे, यहां पर लिख दिया था, तो तुमको ऐसा क्यों लगा कि फिफ्टी थाउजेंड होगा? हाँ, कैलकुलेशन ढंग से करना है एग्जाम पे, उतावला बिल्कुल नहीं होना है और स्ट्रेस नहीं लेना है। एग्जाम में ऐसे ही प्रेशर बनेगा, जैसे लोग अभी किया ना, ऐसे ही पूरा स्ट्रेस बन जाएगा एग्जाम में, ठीक है ना। You can do it. Knowledge is more और less, no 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 no, somewhere around 45%. You need to improve little, but you can do it. I feel that it's the problem of stress, so don't get stressed, okay? ये होगा 55,000, मतलब अगर वो मरेगा तो कंपनी को कितना देना पड़ेगा? 55,000। और अगर वो जी गया तो एक तो रिजर्व बनाएंगे और उसके साथ सर्वाइवल बेनिफिट जो देना था। देखो मर गया तो ये, जी गया तो एक तो रिजर्व बनाना पड़ेगा और 20,000 भी देना पड़ेगा। सो मेरा डेथ स्ट्रेन एट रिस्क यहां से आएगा। अब सुनो, 50 साल का आदमी है, एक लास्ट क्वेश्चन, ठीक, I hope you don't mind, but I don't care if you mind also. तो मैं तीन ऑप्शन दूंगा, ठीक है। अभी हमारा next task after calculating, Harshita जोर जोर से कैलकुलेटर में मारने से आंसर नहीं आएगा। It's not about the power, it's about the timing. So अभी अपने को ईडीएस पे चलना है आगे, ठीक है। ईडीएस तुम लोग हे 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 कर लिया, हो गया, हो गया, हाँ सुनो सुनो, लड़का लोग ऐसे ही होता है भाई, कुछ भी पता है, लड़की ऐसे जा रही है देख लेगा तो हंसने लग जाएगा, ठीक है, मतलब जबरदस्ती का हंस रहे तुम लोग। नहीं, हम लोग भी बॉयज को पता है, मतलब अगर मान लो कि एक, एक जन, छह जन है, एक जन टिफिन लाया है, वो टिफिन खोलेगा तो हंसने लग जाएगा। मैंने अजीब टाइप का बदमाशी होता था स्कूल में, बैग लेके सेकंड फ्लोर में है क्लास, ग्राउंड फ्लोर में रख देगा बैग लेके। मैंने जिस दिन, जिस दिन खराब टिफिन लाया उस दिन तो दोस्तों को बुलाएगा, और जिस दिन अच्छा टिफिन लाया बेल बजने सबसे पहले बाहर। ईडीएस पे आते हैं, अच्छा क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है, ईडीएस पे आते हैं। सो ईडीएस के लिए मेरे को चाहिए साल के शुरुआत में जितना लोग जिंदा है वो हमको दे दिया है, ठीक है, इनटू एक प्रोबेबिलिटी होगा, कोई कुछ नहीं बोलेगा, कोई कुछ नहीं बोलेगा, Q X. So I am giving you three options. दस साल हो चुके हैं, पचास साल का आदमी था, दस साल हो चुके हैं, तो sixty, sixty one and none of the above. नहीं नहीं, तुम ऑप्शन नहीं सुनी, तुम ऑप्शन नहीं सुनी, sixty, none of the above होना चाहिए ऑप्शन, बट ठीक है, fifty nine is the correct answer, ठीक है। So I increase the concept to somewhat around fifty, fifty, fifty five, ठीक है। तो ठीक है, ये ईडीएस हम निकालेंगे। सो ईडीएस कितना आएगा बताओ, जो भी नंबर ऑफ, जो भी पॉलिसीज है into Q fifty nine into DSAR and ADS कैसे आएगा जल्दी बताओ। हाँ ठीक है, एंड फिर हम लोग कर देंगे ईडीएस को माइनस फिर ADS and then will get the answer. अब मेरा बात सुनो, अब मेरा बात सुनो, ये तो ठीक है, एंड ऑफ पेपर के पहले क्वेश्चन है, एक्सप्लेन your results, दो नंबर का है, हो सकता है आपके एग्जाम में तीन नंबर का भी आ जाए, ठीक है।
ठीक है, आओ। अब जैसे क्या है, मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर, ये सबको समझ में आ गया ना? हाँ, इसमें थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट्स क्या हो सकता है, कोई कोई क्वेश्चन में ये वाला जो बीस हजार है ये नहीं रहेगा, ठीक है। ये मान लो ये मिडिल ऑफ द ईयर से इसको एंड ऑफ द ईयर पे लेके जाना पड़ेगा, बेसिक बेसिक मतलब, ठीक है, ठीक है। अब जैसे पचपन हजार देना है, ठीक है, द अमाउंट, तुम चले जाओ, the amount of money the company needs for each life, माने बेसिकली अगर जी गया तो थर्टी फाइव एट फोर्टी सिक्स, मतलब समझा इसमें तुम्हारा क्या क्या है, बीस हजार है और रिजर्व है, ठीक है। सो डीएसएआर तो मेरा पॉजिटिव ही आ रहा है, मरने से इतना और जीने से इतना। अब एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ डेथ्स जो है that is one point six zero six five, which is less than actual deaths. Expected death कितना है मेरा, इतना वन पॉइंट समथिंग, मर गया ज्यादा, डीएसएआर है पॉजिटिव, तो इट विल लीड टू, तुम लोग पता है डीएसएआर इज पॉजिटिव, मतलब मरना इज अ काइंड ऑफ नुकसान, मरना इज अ काइंड ऑफ नुकसान, ठीक है। अब मेरा जो यहां पर बोला है excess death will lead to a mortality profit, here actu-, here actual deaths are greater than expected deaths, माने एक्चुअल में कितना लोग मरा है, दो लोग, बट हम लोग सोचे क्या थे वन पॉइंट सिक्स। नहीं एक्चुअली ना ये लोग गलत लिखा है, डीएसएआर अगर पॉजिटिव है और अगर ज्यादा लोग मर जाएंगे तो मोर्टेलिटी लॉस होगा, ये गलत लिखा है।
सुनो सुनो सुनो, सोचे थे, सोचे थे कि पैंतीस हजार एट फोर्टी सिक्स लगेगा, बट लग गया कितना, तो ज्यादा लग गया ना। तो डीएससीआर पॉजिटिव है तो मरने से नुकसान है, स्ट्रेन आ रहा है। अब यहां पर दो लोग मरा है, बट एक्सपेक्टेड कितना था, ठीक है, तो इसीलिए मोर्टेलिटी लॉस आ रहा है। बट अगर डीएससीआर पॉजिटिव है, डीएससीआर अगर पॉजिटिव है एंड अगर एक्सपेक्टेड से कम लोग मर रहे हैं तो मोर्टेलिटी प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो ये सब टाइप का बेसिक बेसिक एक्सप्लेनेशन आना चाहिए, ठीक है। दो मिनट का break and then will start with September 22, ठीक है।